Hello students, class fourth, subject science, chapter twelve, fibre to fabric. बच्चों आज हम आपको एनुअल पोर्शन के chapter twelve fibre to fabrics के कॉपी वर्क को एक्सप्लेन कराएँगे। तो सभी बच्चे बहुत ध्यान से देखेंगे। चलिए बच्चों अपना कॉपी वर्क अपने सामने अपनी कॉपी को खोल कर रखेंगे और सभी बच्चे बहुत ध्यान से इन्हें देखेंगे और लर्न करेंगे। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। कीवर्ड से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट कीवर्ड आता है हमारा लॉन्ग थिन स्टैंड और thread woven to make yarn, यानी कि जो लंबा होता है, पतला होता है, एक धागे जैसा होता है जिससे यर्न बनाया जाता है, वो क्या कहलाता है? फाइबर। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा the process of obtaining silk from cocoon. भाई वो प्रोसेस कौन सा होता है जिससे कोकून से सिल्क बनाई जाती है, क्या कहलाता है? रीलिंग। आगे आ जाइए, the process of interlacing yarn to make fabrics, यानी कि वो प्रोसेस कौन सा है जिसमें यर्न को इंटरलेसिंग किया जाता है, ठीक है, और क्या बनाया जाता है? फैब्रिक बनाई जाती है। इंटरलेसिंग मतलब उन्हें अपोजिट डायरेक्शन में जोड़ दिया जाता है, ठीक है, क्रॉस वाइज। तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? वीविंग। क्या कहा जाता है? वीविंग। आगे आ जाइए, a mixture of cotton and wool, यानी कि वो मिक्सचर कौन सा है जो कॉटन और वूल का बनाया जाता है, वो कहलाता है कोट्स वूल। फिफ्थ पॉइंट है हमारा thread made from a number of fibres, यानी कि वो जो धागा होता है फाइबर्स बनाने की, जिस फाइबर्स यानी कि बहुत ज़्यादा संख्या में जिन फाइबर्स से धागा बनाया जाता है उसको क्या कहा जाता है? यर्न कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? यर्न, यानी कि वो धागा जिससे जो फाइबर से बनता है उसको क्या कहा जाता है? यर्न कहा जाता है। आगे आ जाइए डिफाइन। हमारी फर्स्ट डिफाइन आती है सेरीकल्चर। सेरीकल्चर क्या है? ठीक है, the rearing of silk worm to get silk, यानी कि जब सिल्क वॉर्म से सिल्क को तैयार किया जाता है तो उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? सेरीकल्चर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सेरीकल्चर। आगे आ जाइए, नेक्स्ट डिफाइन है हमारी स्पिनिंग। स्पिनिंग क्या होती है? The process of making yarn from fibres is called spinning, यानी कि वो प्रोसेस जिसमें फाइबर से यर्न को बनाया जाता है वो स्पिनिंग कहलाता है।
आगे आ जाइए हमारे very short questions. Very short question में फ़र्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा name some animals which provide us wool, यानी कि वो एनिमल्स कौन से हैं, उनका एनिमल्स का नाम लिखना है जो हमें वूल देते हैं। क्या देते हैं? वूल देते हैं। आंसर में शिप, गोट, याक, ईटीसी। तो इन सभी एनिमल से हमें क्या मिलती है? वूल मिलती है। आगे name the proteins which the chief component of wool fibre, यानी कि उस प्रोटीन का नाम लिखना है जो कि एक चीफ कंपोनेंट होता है वूल फाइबर्स में, तो वो कौन सा होता है? कीरेटीन। कौन सा होता है? कीरेटीन। आगे आ जाइए question number third, name the most common silk moth. भाई जो सबसे कॉमन है सिल्क मोथ उसका नाम क्या है? Mulberry silk moth. आगे आ जाइए question number four, give three examples of mixed fibre, यानी कि मिक्स fibre के तीन एग्जाम्पल देने हैं। एक आता है हमारा कोट्स वूल, जो कि कॉटन का और वूल का बनाया जाता है, ठीक है। आगे आ जाइए, एक है हमारा टेरीकोट, एक होता है टेरी वूल, ठीक है। तो ये सही तीनों हमारे क्या होते हैं? मिक्स fibre होते हैं। आगे आ जाइए question number fifth, give three examples of natural fibre, यानी कि नेचुरल फाइबर्स के तीन एग्जाम्पल देने हैं। इसमें आता है आपका वूल, सिल्क, जूट, कॉटन, ईटीसी। इनमें से आप कोई भी तीन आंसर में लिख सकते हो। और अगला क्वेश्चन है give three examples of synthetic fibre, यानी कि सिंथेटिक fibre के तीन एग्जाम्पल देने हैं। और आंसर में आता है rayon, nylon, polyester, acrylic, ETC, यानी कि इन तीनों इन एग्जाम्पल में से आप कोई भी तीन एग्जाम्पल दे सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है name the first man made fibre, यानी कि सबसे पहला फर्स्ट सबसे पहला मैन मेड fibre कौन सा है? उसका आंसर है आपका रेयोन। <clears throat> आगे आ जाइए, list the world main jute producing country, यानी कि उस आ, मतलब संसार में जूट प्रोड्यूसिंग कंट्री कौन कौन सी हैं उनको बताना है। India, Bangladesh and Thailand are the main jute producing country, यानी कि जो इंडिया होता है, बांग्लादेश है, थाईलैंड है, इनमें मेन जूट प्रोड्यूसिंग कंट्रीज है, ये मेन इनसे जूट प्रोड्यूस होता है इन कंट्रीज में, पूरे भारत में, मतलब पूरे संसार में। आगे आ जाइए, आंसर द शॉर्ट क्वेश्चंस। भाई कुछ शॉर्ट क्वेश्चन दिए हुए हैं और फर्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा why do we wear clothes, give two reason, यानी कि हम कपड़े क्यों पहनते हैं, उनके कोई भी दो एग्जाम्पल्स हमको देने हैं, दो रीजंस हमको देने हैं। We wear different types of cloth for protection against climate. भाई हम डिफरेंट तरीके के डिफरेंट टाइप्स के क्लोथ्स पहनते हैं क्लाइमेट के अगेंस्ट, यानी कि जैसा भी क्लाइमेट होगा उसके अकॉर्डिंग हम कपड़े पहनते हैं। भाई सर्दियाँ आती हैं तो हम सर्दियों के कपड़े पहनते हैं, गर्मियाँ गर्मियाँ आती हैं तो हम गर्मियों के कपड़े पहनते हैं। जो कपड़े होते हैं, क्लोथ्स होते हैं, वो हमें प्रोटेक्ट करते हैं हमारी हीट से और सन से, डस्ट से, रेन से, कोल्ड से और इंसेक्ट से हमारी रक्षा करते हैं, हमें प्रोटेक्ट करते हैं। Clothes also make us look smart, और जो कपड़े होते हैं वो हमें अच्छा दिखाते हैं। ठीक है, आगे आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, explain the difference between natural and synthetic fibre. भाई एक्सप्लेन करना है इनके डिफरेंस को, किस किस के, जो नेचुरल होते हैं, सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं, उनके एग्जाम्पल देने हैं। भाई जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं, natural fibres are obtain from natural source like plants and animals. Example silk, cotton, jute ETC. यानी कि जो नेचुरल फाइबर्स होते हैं वो हमें नेचुरल रिसोर्स से मिलते हैं, प्रकृति से मिलते हैं, जैसे कि प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, इनसे हमें नेचुरल फाइबर्स प्राप्त होते हैं। और इनसे कौन से होते हैं, एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि सिल्क है, कॉटन है, जूट है। और सिंथेटिक फाइबर वो होते हैं जो मनुष्य द्वारा बनाए जाते हैं या फिर केमिकल्स के द्वारा बनाए जाते हैं। और इनके एग्जाम्पल कौन से हैं, जैसे कि नायलॉन, रेयॉन, पॉलिस्टर ईटीसी। आगे चैप्टर ट्वेल्व के कुछ वर्ड मीनिंग दिए हुए हैं। फैब्रिक्स होते हैं कपड़े, फ्लैक्स होता है सन, सेरिकल्चर होता है रेशम, रेशम के कीड़ों का पालन, यानी कि जब रेशम के कीड़ों का पालन किया जाता है उस प्रोसेस को सेरिकल्चर कहा जाता है। लेदर होता है चमड़ा, सिंथेटिक होते हैं कृत्रिम, यर्न होता है धागा, स्पिनिंग होती है कताई और वीविंग होती है बुनाई, और मिक्स्ड फाइबर होते हैं मिश्रित कपड़े जो दो या दो से ज़्यादा फाइबर्स को मिलाकर बनाए जाते हैं। ठीक है, और फाइबर होते हैं रेशा। I hope बच्चों आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ आई होगी, और अगर कुछ चीज़ ऐसी है जो आपको समझ नहीं आई है तो वो आप मुझे मैसेज में पूछ सकते हैं। ओके बच्चों, thank you.